दूसरी कंप्लीटली बैंकरप्ट हो जाती है। अलग अलग कंपनियां हैं, एक ही सेक्टर की हैं, दोनों का प्राइस एक्शन बहुत सिमिलर हो। नमस्कार दोस्तों, जी टू जी सीरीज़ में एक नया video. प्राइमरली इसमें यह समझेंगे कि एक ही सेक्टर में अगर दो कंपनियां अलग अलग चीज़ें करती हैं तो क्या होता है, सेम चीज़ें करती है तो क्या होता है, और आम तौर पे अच्छी कंपनी बुरी कब हो जाती है या अच्छी कंपनी और अच्छी कैसे होती है। तो ये चार्ट है दो इंडियन कंपनीज का, सेम सेक्टर की दोनों कंपनियां आप देख सकते हैं किस तरह दोनों 2015 में पीक करती हैं, और यही दो कंपनी अलग-अलग कंपनियां हैं, एक ही सेक्टर की हैं, दोनों का प्राइस एक्शन बहुत सिमिलर होता है 2015 से 2019-20 तक। ये दो कंपनियां हैं अमेरिका की, अगेन सेम सेक्टर में हैं, 1970 से आप देख सकते हैं 1988 तक एकदम सिमिलर प्राइस एक्शन, लेकिन इसके बाद दोनों का प्राइस एक्शन डाइवर्ज करता है। एक कंपनी और कमाल करती है, दूसरी कंप्लीटली बैंकरप्ट हो जाती है। क्यों? इंडियन कंपनी थी वो है फार्मा सेक्टर की कंपनियां, उनके बारे में आपको बताने वाला हूं, प्राइस एक्शन आप देख लीजिए। और जो अमेरिकन कंपनी थी वो है यूएस डिस्काउंट रिटेलर्स, जिसमें एक कंपनी है Walmart और एक कंपनी है Ames. इनकी बात करेंगे और इसका पैरेलल हम लगाएंगे इंडियन कंपनियों के साथ भी, हमारे शेयर बाजार के साथ भी, और ग्लोबली टिपिकली शेयर बाजार में कंपनियों में क्या होता है। दो कंपनियां थी यूएस डिस्काउंट रिटेलर्स, एक का नाम था Ames, एक का नाम Walmart, जिसके बारे में आप जानते हैं दुनिया की प्रॉब्ली आज भी सबसे बड़ी कंपनी है रेवेन्यूज़ में। करीब 10 या ग्यारह हज़ार उनके स्टोर्स हो गए हैं पूरे अमेरिका में। They are very well known. Surprisingly Ames Walmart के पहले शुरू हुई थी। डिस्काउंट मॉडल उन्होंने आर्कनसॉ में सबसे पहले किया था। उनके 4 साल बाद Sam Walton, the Walton brothers did it in 1962। अ, उन्होंने नॉर्थ ईस्ट, अ, यूएस में शुरू किया था। दोनों का बिजनेस मॉडल सेम था, डिस्काउंट रिटेलर। शुरू में दोनों ही रूरल सेमी अर्बन, जिस, जिसको हम इंडिया में टीयर 2, टीयर 3, टीयर 4 सिटीज़ या टाउन्स बोलते हैं, वहाँ पे शुरू किया था। और इंटरेस्टिंगली दोनों की न्यूयॉर्क स्टॉक एक्सचेंज की लिस्टिंग 1972 में हुई थी। सिमिलर बिजनेस मॉडल, सिमिलर कंपनियां, सिमिलर व्यापार, और Walmart actually copied you can say, या 4 साल बाद आया था। जो 1958 में इन्होंने शुरू किया था डिस्काउंट मॉडल, एक्चुअली इन्होंने पहले शुरू किया था।
अब देखते हैं दोनों कंपनियों ने कैसा बिहेवियर था। This is out performance versus stock market from 19 from their listing till 1988। आप बता नहीं पाएंगे कौन सी कंपनी Ames है, कौन सी कंपनी Walmart है। एकदम similar performance, extremely good business model, discount retailing, धीरे धीरे स्टोर्स खोल रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं और दोनों कमाल कर रहे हैं। बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही थी दोनों कंपनियां, एग्जैक्टली वो फार्मा वाली इंडिया की कंपनीज की तरह कि 2015 तक दोनों लगी हुई हैं, बहुत अच्छा कर रही हैं। अब देखते हैं 1984 टू 98 में, 88 में ऐसा क्या होता है कि दोनों कंपनियों का अगला 20-25 साल एकदम डाइवर्ज करता है, एकदम रास्ते दोनों के अलग हो जाते हैं। It's like कि आप यहाँ से कहीं जा रहे हैं, एक ही रास्ते में दोनों गए, लेकिन उसके बाद दोनों का रास्ता ऐसा अलग हुआ कि एक पूरे पाताल में चला गया, एक पूरा स्वर्गलोक चला गया। ऐसा क्यों? 1984 से 1988 तक Ames ने क्या किया आपको मालूम है? उन्होंने तीन बड़े एक्विजिशन किए। पहले दो एक्विजिशन तो फिर भी ठीक ठाक थे, क्योंकि वो उनका जो बिजनेस मॉडल था ना, tier 2, tier 3, semi rural और रूरल एरिया और सेमी अर्बन एरिया में अपने स्टोर्स खोलने का, इन दोनों का बिजनेस मॉडल सिमिलर था, सेम नहीं था, लेकिन उन्होंने बहुत खर्च करके दो एक्विजिशन किए। और 1988 में उन्होंने एक बहुत बड़ा एक्विजिशन किया जेयर का। जेयर की खासियत क्या थी कि इनका बिजनेस मॉडल अलग था। एक, इनके स्टोर्स सिटीज में थे, अलग बिजनेस मॉडल था और समझना और इंटीग्रेट करना इनके लिए बहुत मुश्किल हो गया था। तो ड्यूरिंग 1983 टू 1988, ये जो 5 साल का पीरियड था जब शेयर प्राइस बहुत अच्छा कर रहा था, कंपनी बहुत अच्छा कर रही थी, Ames ने क्या किया, बहुत सारे एक्विजिशन किए कि मुझे जल्दी बड़ा बन जाना है, शेयर होल्डर्स को दिखाना है कि मैं अग्रेसिव मैनेजमेंट टीम हूं और मैं कंपनियों को अक्वायर करके पूरे नेशन में फैल जाऊंगा, पूरे देश में फैल जाऊंगा। इन्होंने इस तरह किया कि आप समझ लो इनके तमिलनाडु में स्टोर हैं, इन्होंने राजस्थान में स्टोर खरीद लिए, और राजस्थान में भी एक स्टोर हैं, तमिलनाडु में स्टोर हैं, लेकिन गांव में स्टोर हैं, इन्होंने जाके प्राइम बॉम्बे के स्टोर्स भी खरीद लिए। अब आप समझिए, जो तमिलनाडु में जो स्टोर चलाता है उसको राजस्थान के बारे में क्या मालूम, जो गांव में स्टोर चलाता है उसको शहर के बारे में क्या मालूम। इनको लगा ये पूरी दुनिया जीत पाएंगे, तो ये इनका बिजनेस मॉडल थोड़ा सा चेंज हुआ, लेकिन इससे क्या हुआ आपने शेयर प्राइस में देख लिया। इसी दौरान देखते हैं Walmart ने क्या किया।
Walmart ने ना 1987-88 में उस ज़माने के लिए बहुत पैसे थे, इन्होंने 24 मिलियन डॉलर इन्वेस्ट किए अपना प्राइवेट सैटेलाइट नेटवर्क बनाने में, कटिंग एज टेक्नोलॉजी बनाने में और टू वे कम्युनिकेशन की हेड ऑफिस से स्टोर का एकदम टू वे कम्युनिकेशन हो, बेटर इन्वेंट्री मैनेजमेंट हो, बेटर सेल्स मैनेजमेंट हो, क्या ट्रेंड है, क्या चल रहा है। और interestingly one way video communication जो आज हम वीडियो कॉल आसानी से कर सकते हैं, इन्होंने 40 साल पहले वैसी टेक्नोलॉजी 30-35 साल पहले खुद इन्वेस्ट करके हाईटेक में किया था, ताकि क्या ट्रेंड्स हो रहे हैं, स्टोर में क्या बिक रहा है, एक स्टोर में अच्छी क्या बेस्ट प्रैक्टिस है, दूसरे स्टोर में पहुंचाऊं, इस तरह की चीज़ों में इन्वेस्ट किया। इन्होंने जल्दी बड़ा होने के लिए कोई जल्दी नहीं मचाई। इनका स्टोर अगर राजस्थान में ही था तो पहले राजस्थान में बड़े हुए, फिर हरियाणा में गए, फिर दिल्ली में गए, फिर गुजरात में गए, तो इन्होंने कंटिगुअस धीरे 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 जहाँ है उसके आसपास ही बढ़ना शुरू किया और ओवर 30-40 साल धीरे धीरे पूरे देश में अपने आप फैले, लेकिन टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट किया। तो 1988 में जो एक कंपनी पूरा मर्जर्स कर रही थी, बड़ी बड़ी दूसरी रिटेलर्स को खरीद रही थी, Walmart टेक्नोलॉजी में इन्वेस्ट कर रहे थे, लेकिन उनका बिजनेस मॉडल का जो ध्येय था, जो बेसिक आर्किटेक्चर था कंपनी का, उन्होंने वो कभी नहीं बदला और कंपनी का कल्चर सिंगल था। वर्सेस अब इस कंपनी के आप देख लीजिए, चार अलग अलग सीईओज आ जाते हैं, एसबीओ हेड आ जाते हैं, कल्चरली अलग है, बहुत दिक्कत होता है सबको मिला जुला के आगे बढ़ना। और इसके कारण Ames अगले 8 से 10 साल में, सिर्फ 8 से 10 साल में इट वेंट बैंकरप्ट, जीरो। 40-50 साल की मेहनत, इंडस्ट्री लीडरशिप सिर्फ 8-10 साल में जीरो हो गई, दे वेंट बैंकरप्ट। और Walmart केप्ट आउट परफॉर्मिंग, और चूंकि नंबर 2 प्लेयर ध्वस्त हो गया था, Walmart इनफैक्ट वो मार्केट शेयर और गेन करता रहा। तो इंडियन कंपनी की मैं जो बात कर रहा था वो दो कंपनियां हैं, लुपिन और सन फार्मा। कमाल की जर्नी थी दोनों की, बहुत सिमिलर। 2015 में दोनों कंपनियों ने एक बड़ा एक्विजिशन किया। लुपिन ने गैविस को खरीदा, इसके बारे में एक अलग video में बना भी चुका हूं, जहां उन्होंने करीब सिर्फ 100 मिलियन डॉलर की कंपनी को खरीदने के लिए 900 मिलियन डॉलर दिया था। सन ने रैनबैक्सी को खरीदा 4 बिलियन डॉलर में। तो इसमें दो चीज़ आपको समझनी चाहिए, एक ही सेक्टर में ना जब दो मैनेजमेंट टीम बड़े-बड़े एक्विजिशन सिमिलर टाइम फ्रेम में करे ना, उससे एक सिग्नल ये भी आता है कि वो सेक्टर में भी बहुत ज़्यादा तेज़ी हो गई है, मैनेजमेंट ओवर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं, तब सेक्टर में भी पीक मल्टीपल हो जाते हैं। जो ग्रेट ग्रेट मल्टीपल की मैं बात करता हूं कि ग्रेट व्यापार ग्रेट मल्टीपल में ट्रेड कर रहा है। तो वन साइन कि सेक्टर भी पीक कर रहा है होता है जब उस सेक्टर में बहुत सारे एम एन ए होते हैं, बहुत सारा एक्विजिशन होता है, जो फार्मा में 2015 में हुआ।
इसके कारण आप देख सकते हैं कि दोनों शेयर अगले पाँच से सात साल बिल्कुल नहीं चले और 40 से 50 परसेंट गिरे। ये परफॉर्मेंस था दोनों शेयर्स का अगले चार पाँच साल। लुपिन आज तक वो शेयर प्राइस तक नहीं पहुँचा है। लुपिन आज भी उस प्राइस से 30 से 40 परसेंट डाउन है। Sun Pharma finally after eight years, आठ साल के बाद उस सेम प्राइस प्राइस पे आ गया है। आठ साल लग गए। तो जब आपका बिजनेस मॉडल बहुत स्ट्रांग हो जाता है, जब बहुत पैसे आने शुरू हो जाते हैं ना, तब मैनेजमेंट अग्रेसिव हो जाता है, खर्चे करता है, नई नई कंपनियाँ खरीदने की कोशिश करता है। और ऑफ्टन क्या होता है कि ईगो में हम हम बहुत ज़्यादा पैसे दे देते हैं, रॉन्ग एक्विजिशन कर लेते हैं, जो Ames के साथ हुआ, जो लुपिन के साथ हुआ, जो सन के साथ हुआ। तो a big acquisition is often a sign of companies peaking, near term stock price peak. और ऐसे मैं आपको बहुत एग्जाम्पल्स दे सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल, जब हैवल्स ने सिल्वेनिया को ख़रीदा था, फिर हैवल्स ने दोबारा जब लॉयड को ख़रीदा, इंटीग्रेशन जो मैनेजमेंट सोचता है कि मैं जो कर पाऊँगा और एक्चुअल जो होता है, दोनों में बहुत फ़र्क होता है। तो ऑफ्टन यही होता है, ग्रेट कंपनियाँ जब गुड हो जाती हैं, क्यों? एक बड़ा एक्विजिशन करते हैं, बहुत ईगो में करते हैं, बहुत पैसे खर्च करके करते हैं, बैलेंस शीट ख़राब होती है और कंपनी की शेयर प्राइस यूजुअली बहुत ख़राब करती है। तो एक सिंपल केस स्टडी है टू फिगर कि यूएस में क्या हुआ, बिकॉज वो मार्केट इतना मैच्योर है, सौ सालों से आप शेयर प्राइस देखते हैं, कंपनियों का प्राइस एक्शन देख सकते हैं, केस स्टडी कर सकते हैं। तो मैं भी कोई नई स्टडी करता हूँ तो हमेशा कोशिश करता हूँ कि यूएस में एक पैरेलल ढूंढूँ, बिकॉज वहाँ की long term share market studies बहुत ज़्यादा हैं। इंडिया में तो ये स्टडी सिर्फ बीस पच्चीस साल की हैं, तो ज़्यादा है नहीं। इसलिए अगर कुछ सीखना होता है ना, तो मैं पास्ट जब समझना चाहता हूँ, जो तीन प्रिंसिपल्स हैं मेरे, पास्ट, साइकोलॉजी और प्रिंसिपल्स, पास्ट समझने के लिए मैं इतिहास हमेशा यूएस का देखता हूँ कि पिछले 50, 70, 80 सालों में वहाँ क्या हुआ है, उसके पैरेलल यहाँ ड्रॉ करता हूँ, बिकॉज इतिहास है ना हमेशा वही होता है। History often repeats itself, it may not rhyme but it repeats, और यही हुआ है यहाँ पे।